जैन स्टूडेंट, बहुत सारी बातें नहीं मैं बेटा आपको बोलूँगी, बस एक ही बात बोलूँगी कि continuity is required in life. Continuity बहुत ज़्यादा रिक्वायर्ड है। आपने जब एक वेंचर ले लिया है कि आपको अपना पेपर क्लियर करना ही है, MNS आपका ड्रीम है और आपको वो करना ही करना है, तो आपको क्या करना है, बस यू ओनली नीड कॉन्टिन्यूटी। आपको एक कॉन्टिन्यूटी से चलते रहना है, चलते रहना है, रास्ते में रुकना नहीं है, ठीक है। तो जय हिंद and welcome to the second class. आज, आज की क्लास में हम बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ेंगे, थोड़ा ही पढ़ेंगे। जैसे कल हमने क्या किया था, India size and location. Topic थोड़े एक्चुअली जीके में क्या होता है ना बेटा, टॉपिक्स बहुत लंबे होते हैं, लेकिन जब उनको हम मेमोराइज करते हैं और याद करते हैं अपने नोट से तो वो बहुत छोटे से रह जाते हैं, उसकी एक्सप्लेनेशन थोड़ी लंबी हो जाती है, ठीक है। तो आज की क्लास में हम क्या देखने वाले हैं बच्चे, आज की क्लास में हम देखेंगे political and administrative divisions of India. अब आप बोलोगे कि ये पॉलिटिकल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव डिविजन्स क्या होते होंगे, टर्म बड़ी कॉम्प्लिकेटेड सी है। बात सिंपल सी है कि इंडिया में एडमिनिस्ट्रेशन करने के लिए कितनी हमारे पास, अ, स्टेट्स हैं या कितने पार्ट्स हैं सिंपली। तो हम पार्ट्स की बो-, बात बोलेंगे तो बेटा हमने पूरी कंट्री को 28 स्टेट्स और 8 यूनियन टेरिटरीज में डिवाइड करके रखा है, ठीक है। मीन्स अगर हम ऐसे देखते हैं तो इंडिया का जो स्ट्रक्चर है वो हमें कैसा लगता है, फेडरल है। फेडरल है मतलब, फेडरल का मतलब क्या होता है, when there is a division of power. Division of power में कैसे होता है बेटा, जैसे सबसे ऊपर आपका यूनियन गवर्नमेंट होती है, यूनियन गवर्नमेंट होती है ना, ठीक है, सबसे ऊपर यूनियन है। उसके बाद आपकी कौन सी गवर्नमेंट आती है, स्टेट, और सबसे नीचे आपकी कौन सी गवर्नमेंट आती है, लोकल, जो आप पंचायती बोल रहे, पंचायती राज बोलते हैं। तो इन दिस वे सारे पॉलिटिकल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव डिविजन्स हैं, है ना। लेकिन इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा कहीं नहीं लिखा है कि India is a federal country, ये याद रखना बेटा। हम बाय नेचर फेडरल हैं, ठीक है ना, लेकिन लिखा नहीं है। तो मीन्स ये जो 28 स्टेट्स और 8 यूनियन टेरिटरीज है, ये कंट्री का डिवीजन नहीं है, that is purely for the purpose of the political and administrative, जो थोड़ा सा हमें ईज, ईज हो जाए, आराम से हो जाए बेटा, उसके लिए, ठीक है। तो ये भी आपको बेटा पहले भी कल की क्लास में भी मैंने बताया था कि कितने में डिवाइड करते हैं, 28 स्टेट और 8 यूनियन टेरिटरीज में डिवाइड करते हैं अपनी पूरी कंट्री को, उसका पॉलिटिकल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन है, ठीक है। This is the map of your country. अगर आप इसको देखो बेटा तो ये आपके देश का मैप है। इसी को हम आगे स्टडी करेंगे। आपने क्या करना है आफ्टर द क्लास, जैसे जो मैंने आपको बताया है आपने उसको यहाँ पे ढूंढना है, ठीक है। ऐसे ऐसे ढूंढोगे करके कि ओके राजस्थान मैम ने यहाँ बोला, गुजरात मैम ने यहाँ बोला, मध्य प्रदेश ये है, महाराष्ट्र ये है, क्योंकि this is the most important. आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम क्लियर करना चाहते हैं, आपको जीके पढ़ना है और जीके में सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करता है बेटा ज्योग्राफी, और ज्योग्राफी में सबसे इंपॉर्टेंट प्ले करता है आपकी कंट्री, उसके स्टेट्स, उसकी बाउंड्रीज, ठीक है, उसके कैपिटल्स। ये आपको पता होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। आप समझ लो कि आपको अगर थोड़ा सा ये लोकेशंस का पता चल जाएगा ना बेटा, तो 50% ज्योग्राफी आप बहुत ईजिली याद कर लोगे, आपको बिल्कुल मुश्किल नहीं आएगी, ठीक है। तो आज जो है हम देखते हैं अपनी कंट्री, उसकी स्टेट्स, उसकी कैपिटल्स और वो कब फॉर्मेशन हुई थी। नेबरिंग कंट्रीज की बात करें तो मैं आपको यहाँ बता देती हूँ बेटा, ये आपकी चाइना तिब्बत, ठीक है, ये नेपाल, चाइना तिब्बत इसलिए लिखते हैं क्योंकि तिब्बत अपने आप को फ्री नेशन बोलता है, but actually it is under China. This is your Bhutan, ठीक है, ये बेटा आपका बांग्लादेश है, ये म्यांमार है, ये श्रीलंका है, ठीक है, म्यांमार है ना, म्यांमार बोल दिया मैंने, इट इज़ अ म्यांमार, ठीक है, इसका ओल्ड नेम वर्मा था। ये आपका श्रीलंका है, this is your Pakistan and this is your Afghanistan, ठीक है, ये आपके नेबरिंग नेशंस हैं। इनके बारे में, इनकी कैपिटल क्या है, इनकी करेंसी क्या है, इनकी कुछ इंपॉर्टेंट, इनकी पॉलिसीज के बारे में छोटी छोटी सी बातें जो बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, आपको पता होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो आप क्लास के बाद क्या करोगे, अगर आपको ये वाला मैप नहीं देखना है तो वैसे भी आपकी वॉल के ऊपर, आपके घर में जो आपकी वॉल होती है ना बेटा, उसके ऊपर एक इंडिया का और एक वर्ल्ड का मैप होना बहुत ज़रूरी है, बहुत बड़ा, ठीक है। बहुत महंगे नहीं आते, फिफ्टी फिफ्टी रुपीज़ के आ जाते हैं, बड़े इजीली, बड़े बड़े से मैप। आप डेली अगर एक बार नज़र डालते रहोगे किसके ऊपर, जैसे आपके ये देश के मतलब ये स्टेट्स हैं, अच्छा यहाँ पे ये है, ये ये माउंटेन्स है, ये रिवर्स है, फिजिकल एंड पॉलिटिकल मैप। तो आप देखना बेटा, आप इतने इतने सेल्फ सफिशिएंट बन जाओगे, इतने इतने मतलब आपको लगेगा कि अच्छा कोई न्यूज़ आ रही है किसी कंट्री के बारे में बात हो रही है, okay that country lies there, ठीक है ना। स्टेट के बारे में बात हो रही है, अच्छा इसकी कैपिटल ये है, रिवर के बारे में बात, अच्छा रिवर ये यहाँ से जाती है, तो ये आप कैसे बनोगे? इतने आप सफिशिएंट तभी बनोगे जब आप मैप अपनी वॉल पे पेस्ट करोगे या कहीं पे भी रखोगे और डेली उसको देखोगे, ओके ये यहाँ पे है, ये यहाँ पे है, दिस इज रिक्वायर्ड, ठीक है। Let's start with our country. This is the name of the state, ये कैपिटल है, ये फाउंडेड मतलब कौन से ईयर में हुई थी और ऑफिशियल लैंग्वेजेस अगर उसकी क्या है, ठीक है। वैसे टोटल ऑफिशियल लैंग्वेजेस की हम बात करते हैं तो 22 है, ठीक है। यूनियन में हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन ने 22 ऑफिशियल लैंग्वेजेस को रिकॉग्नाइज करके रखा हुआ है, इंक्लूडिंग हिंदी एंड इंग्लिश, ठीक है, समझ में आ गया। आज हम देखेंगे यहाँ पे स्टेट्स की ऑफिशियल लैंग्वेजेस कौन-कौन सी है। यहाँ पे है आंध्र प्रदेश, ठीक है। आंध्र प्रदेश की कैपिटल जो है दैट इज अमरावती, और ये फॉर्म कब हुई थी बेटा? फर्स्ट नवंबर 1956 में। तो आप बोल सकते हो कि पहली स्टेट आफ्टर द इंडिपेंडेंस जो फॉर्म हुई थी, ठीक है ना, जो ऑलरेडी स्टेट थी एग्जिस्टिंग, उनके अलावा जो स्टेट फॉर्म हुई थी दैट वाज आंध्र प्रदेश। यहाँ की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है बेटा दैट इज तेलुगु। नेक्स्ट हमारी आती है अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, इसकी कैपिटल है ईटानगर। ये फॉर्म हुई थी बेटा ट्वेंटियथ फेब 1987 को और इसकी ऑफिशियल लैंग्वेज है दैट इज इंग्लिश। वहाँ पे अपनी लोकल ट्राइबल लैंग्वेजेस भी बोलते हैं, बट जो एक्चुअली में वर्किंग के लिए वो यूज़ करते हैं दैट इज इंग्लिश। वो अपने ट्राइबल लैंग्वेजेस को या लोकल लैंग्वेजेस को ऑफिशियल वर्किंग के लिए यूज़ नहीं करते हैं।
उसके बाद बेटा नेक्स्ट आपकी आती है यहाँ पे असम, ठीक है। असम की जो कैपिटल है that is Dispur. Assam form हुआ था 26 जनवरी 1950 को, ठीक है। जब हम रिपब्लिक बने थे एट द टाइम ही हमारी ये 14 स्टेट जब उस टाइम में थी तो Assam was the originally form हुई थी। Assamese is the official language of Assam. Next आता है आपका बिहार। बिहार जो है बेटा उसकी कैपिटल है पटना, ठीक है। बिहार बेसिकली आप देख सकते हो कि Bihar is a very old state, second March 1912 इसकी फॉर्म डेट बोलते हैं, बट हम जब रिपब्लिक बने थे तो Bihar was already existing state, ठीक है। इसकी जो ऑफिशियल लैंग्वेज है दैट इज हिंदी। बिहार में क्या बोली जाती है? हिंदी। वर्क भी वहाँ पे हिंदी में ही किया जाता है। नेक्स्ट है आपकी छत्तीसगढ़, ठीक है। छत्तीसगढ़ की जो आपकी कैपिटल है दैट इज रायपुर, और ये फर्स्ट नवंबर 2000 को फॉर्म हुई थी, ठीक है। छत्तीसगढ़ी इसकी ऑफिशियल लैंग्वेज है। Along with this they can use Hindi and English also. ऐसा नहीं कि ऑफिशियल लैंग्वेजेस में इसी में वर्क होगा इन स्टेट्स में, यहाँ पे इंग्लिश और हिंदी भी यूज होती है, but this is this is extra official language which is accepted, okay. उसके बाद गोवा, गोवा की जो कैपिटल है बेटा दैट इज पणजी, ठीक है। गोवा लिबरेट हुआ था 1961 में पोर्तुगीज से, ठीक है। और ये स्टेट बनी थी थर्टीएथ मई 1987 को। इसकी जो ऑफिशियल लैंग्वेजेस है दैट इज कोंकणी, ठीक है। कोंकणी जो है इसकी ऑफिशियल लैंग्वेज है। उसके बाद गुजरात, गुजरात जो है बेटा पहले बॉम्बे होता था, फिर बॉम्बे को काट के आपका महाराष्ट्र और गुजरात बनाया गया, ठीक है। तो गुजरात फॉर्म हुई थी फर्स्ट मई 1960 को और इसकी ऑफिशियल लैंग्वेज है that is Gujarati. Got it बेटा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा हरियाणा। हरियाणा की जो आपकी कैपिटल है that is Chandigarh, because Haryana और पंजाब में वैसे भी कैपिटल के नाम पे क्लैश है, ओके। ये फॉर्म हुआ था बेटा फर्स्ट नवंबर 1966 को और इसकी जो ऑफिशियल लैंग्वेज है दैट इज हिंदी। उसके बाद हिमाचल प्रदेश, इसकी जो कैपिटल है दैट इज शिमला। फॉर्म हुआ था बेटा ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी 1971 को and the official language is, is Hindi. Hindi के यहाँ ऑफिस में वर्क होता है, but wherever it is Hindi आप समझ लेना कि English is equivalent to that. English में भी वहाँ पे वर्क हो जाता है, हिंदी में भी हो जाता है, but Hindi is more acceptable. Next है झारखंड, इसकी कैपिटल है रांची, ठीक है। फिफ्टींथ नवंबर 2000 में ये फॉर्म हुआ था। झारखंड, उत्तराखंड, उत्तराखंड एंड छत्तीसगढ़, ये दोनों ही 2000 में बने थे बेटा। इसकी ऑफिशियल लैंग्वेज है हिंदी। नेक्स्ट आपका आता है कर्नाटका। कर्नाटका की जो कैपिटल है दैट इज बेंगलुरु और ये फॉर्म हुआ था बेटा फर्स्ट नवंबर 1956 को और इसकी जो ऑफिशियल लैंग्वेज है दैट इज कन्नड़। ये जो बेटा इसके first November, twenty fifth January, fifteen November, first November, ये इनके जो है वो स्टेटहुड डेज भी काउंट किए जाते हैं, ठीक है। जैसे हरियाणा का स्टेटहुड डे कब है, हिमाचल का स्टेटहुड डे, तो जो फर्स्ट फर्स्ट की डेट्स है ना पुत्र, ये इनके स्टेटहुड डेज भी हैं, ये भी आप चीज़ याद रखेंगे, ठीक है।
उसके बाद नेक्स्ट है आपका केरला। केरला की जो कैपिटल है दैट इज़ तिरुवनंतपुरम, ठीक है। ये फॉर्म हुआ था फर्स्ट नवंबर 1956 को और इसकी जो ऑफिशियल लैंग्वेज है दैट इज़ मलयालम। कभी कभी आप देखना बेटा, आपको ये पेपर में क्वेश्चन आते हैं, Kannada is the language of which state, Malayalam is the language of which state, है ना। तो ये Telugu is the language of which state, तो ये बड़े कंफ्यूज हो जाते हैं हम लोग कि अरे मलयालम कहाँ की होगी, कन्नड़ कहाँ की होगी, ठीक है ना, बहुत बहुत कंफ्यूजिंग है। इसलिए ये लैंग्वेजेस के बारे जो क्वेश्चंस हैं ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं। उसके बाद है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की जो कैपिटल है बेटा दैट इज़ भोपाल। ये फर्स्ट नवंबर 1956 को फॉर्म हुई थी and the official language is Hindi. उसके बाद नेक्स्ट आता है बच्चे आपका महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की जो कैपिटल है दैट इज़ मुंबई, ठीक है। ये फॉर्म हुई थी फर्स्ट मई 1960 को and the official language is Marathi. ये मुंबई का आप सबको पता है कि पहले इसका नाम होता था बॉम्बे, ठीक है। हम तो अभी भी मुंबई नहीं बोला जाता है हम लोगों से, हमें अभी भी मुंबई बॉम्बे ही मुंह पे रहता है क्योंकि बहुत टाइम से अब बचपन से हम लोगों ने बॉम्बे ही बोल के रखा है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखो बेटा मणिपुर। मणिपुर का जो कैपिटल है वो है आपकी इम्फाल। ये फॉर्म हुई थी बेटा ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी 1972 को, ठीक है। और यहाँ की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है दैट इज मणिपुरी और इसको एक और वर्ड से आप बोलते हैं, ठीक है, मैतेलियन। वो वहाँ के लोकल वर्ड में है। वैसे मणिपुरी अगर आप बोलेंगे ये वाला वर्ड भी आप याद रखेंगे because the examiner can ask you this also. Next is Meghalaya. Meghalaya की जो कैपिटल है बेटा दैट इज शिलोंग, ठीक है। ये फॉर्म हुआ था ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी 1972 को और यहाँ की जो official Garo Khasi and Pnar along with this English, ठीक है। तो ये यहाँ की क्या है बेटा, ट्राइब्स हैं, these are the tribes, Garo Khasi और जयंतिया, ठीक है। ये बहुत, और इन्हीं के नाम पे, मतलब हिल्स के नाम पे इन ट्राइब्स का भी नाम रखा है जहाँ पे ये रहते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है बेटा मिजोरम। मिजोरम की जो कैपिटल है दैट इज आइजवाल। ये फॉर्म हुई थी ट्वेंटी फेब 1987 को और यहाँ की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है that is Mizo. Then it is in Nagaland. Nagaland form, sorry, Nagaland की जो कैपिटल है दैट इज कोहिमा. नागालैंड बेटा स्टेटहुड बनी थी हमारी फर्स्ट दिसंबर 1963 को और यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज है दैट इज इंग्लिश. नेक्स्ट है आपका उड़ीसा। उड़ीसा की जो कैपिटल है दैट इज भुवनेश्वर, ठीक है। ये फॉर्म हुई थी 26 जनवरी 1950 को और उड़िया जो है यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज है। ऑफिशियल लैंग्वेज की हम जब भी बात करते हैं बेटा तो ऐसी ऐसी स्टेट जहाँ पे जैसे उड़िया है, कन्नड़ है, अलॉन्ग विद दिस वहाँ पे जो वर्क होता है वो इंग्लिश में भी किया जाता है, ठीक है। ऐसा नहीं कि वहाँ के लोगों को हिंदी में ही काम करना है, दे कैन यूज देयर जो लैंग्वेज है स्टेट की, along with this they can also use English.
Then it is a Punjab. Punjab की कैपिटल चंडीगढ़ बेटा। पंजाब फॉर्म हुआ था फ़र्स्ट नवंबर 1966 में और यहाँ की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है दैट इज़ पंजाबी, ठीक है। गुरुमुखी स्क्रिप्ट, हर एक ऑफिशियल लैंग्वेज की अपनी एक स्क्रिप्ट होती है, जैसे हिंदी की देवनागरी है। स्क्रिप्ट का मतलब होता है कि how to write that language, आपने वो भाषा लिखनी कैसे है, what is the way to write that language, उसको हम क्या बोलते हैं बेटा, उसको हम बोलते हैं स्क्रिप्ट। ओके, उसके बाद नेक्स्ट स्टेट आपकी आती है बच्चे दैट इज राजस्थान, ठीक है। राजस्थान की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है दैट सॉरी कैपिटल है दैट इज जयपुर, ठीक है। और ये फॉर्म हुई थी फ़र्स्ट नवंबर 1956 को। इसकी जो ऑफिशियल लैंग्वेज है that is Hindi, not Rajasthani. Okay, Rajasthani वहाँ पे बोलते हैं language no doubt, but in the office they use to do work in Hindi. उसके बाद सिक्किम, सिक्किम की कैपिटल गैंगटॉक। सिक्किम जो फॉर्म हुई थी सिक्सटीन मई 1975 को और यहाँ की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है दैट इज़ नेपाली। बड़ा सरप्राइजिंग लगता है Nepali is official language, but this is truth. Next है तमिलनाडु। तमिलनाडु की जो कैपिटल है दैट इज़ चेन्नई, ठीक है, जिसको हम पहले मेड्रास बोलते थे। ये फॉर्म हुई थी 26 जनवरी 1950 को और यहाँ की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है दैट इज़ तमिल। उसके बाद बेटा हमारा आता है तेलंगाना। तेलंगाना की जो आपकी कैपिटल है दैट इज़ हैदराबाद. ये सबसे न्यूली फॉर्म्ड स्टेट है सेकेंड जून 2014 को और यहाँ की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है दैट इज़ तेलुगु. कौन सी है बेटा? Telugu is the official language of Telangana, ठीक है। त्रिपुरा, त्रिपुरा की कैपिटल है अगरतला, ठीक है। ये फॉर्म हुई थी ट्वेंटी फर्स्ट जैन 1972 को और यहाँ की जो लैंग्वेज है दैट इज़ बंगाली। बंगाली तो यहाँ पे लोग बोलते हैं, ऑफिशियल लैंग्वेज में वर्क भी करते हैं। साथ में यहाँ पे कॉक बोरको, ठीक है, कॉक बोरको भी वहाँ की अपनी लोकल लैंग्वेज है, दैट इज आल्सो ऑफिशियली उसका भी स्क्रिप्ट है। Along with this they also do the work in English. Then we have the Uttar Pradesh. यहाँ की जो कैपिटल है लखनऊ। उत्तर प्रदेश फॉर्म हुआ था 26 जैन 1950 को। इसको यूनाइटेड प्रोविंस के नाम से भी पहले जाना जाता था, ठीक है। And the official language is Hindi. Then Uttarakhand, Uttarakhand की जो कैपिटल है बेटा दैट इज़ देहरादून. ये फॉर्म हुआ था सेकेंड नवंबर 2000 को। यहाँ की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है दैट इज़ हिंदी, क्योंकि यूपी से टूट के बना था तो ऑब्वियस है पहाड़ी यहाँ पे लोग बोलते हैं, मतलब यहाँ की जो डोगरी, डोगरी तो नहीं बट यहाँ के जो हिल्स में रहते हैं उनकी अपनी एक अलग सी पहाड़ी जैसी लैंग्वेज रहती है, बट उसकी स्क्रिप्ट कोई नहीं है, इसलिए that is why it is not official language. उसके बाद वेस्ट बंगाल, इसकी कैपिटल है दैट इज़ कोलकाता. ये फर्स्ट नवंबर 1970 सॉरी 1956 को फॉर्म हुई थी और इसकी ऑफिशियल लैंग्वेज है दैट इज़ बंगाली, तो सभी को ही पता है, ठीक है। तो ये जो हमने किया बेटा this is about the states.
स्टेट्स कब फॉर्म हुई थी, इनकी कैपिटल कहाँ पे, इनकी ऑफिशियल लैंग्वेजेस कहाँ पे। बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा ये टॉपिक आप लोगों के लिए, इसको आपने स्किप नहीं करना है, ठीक है। इसको याद करना भी मुश्किल नहीं है, मैंने आपको सिंपली एक बात बता दी है what you have to do. आपको एक मैप लेके आना है, ठीक है, उसको वॉल पे पेस्ट करना है, एक फिजिकल एक political. Physical and political map को एक बार पढ़ लोगे ना बेटा, ये सारे क्वेश्चंस तो आप ऐसे इतने इजीली कर लोगे आपको पता भी नहीं चलेगा, ठीक है। तो अब हम आते हैं बेटा अपनी यूनियन टेरिटरीज एंड कैपिटल्स के ऊपर। Let's see here, union territories आपको पता है टोटल कितनी है, हमारी टोटल नंबर है एट, ठीक है। सबसे पहले हमारी अंडमान एंड निकोबार, इसकी जो कैपिटल है दैट इज पोर्ट ब्लेयर। क्या है इसकी कैपिटल बेटा? पोर्ट ब्लेयर। चंडीगढ़, इसकी जो कैपिटल ऑब्वियस है चंडीगढ़ ही होगी, ठीक है ना। Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu, पहले ये अलग अलग होती थी बट 2000 में इसको इकट्ठा कर दिया गया। Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu, इसकी जो कैपिटल है दैट इज दमन। दिल्ली की कैपिटल ऑब्वियस न्यू दिल्ली, ठीक है। लक्षद्वीप की कैपिटल कावराती, बहुत बार पेपर में ये क्वेश्चन आता है, लक्षद्वीप की कैपिटल नहीं पता होती बच्चों को, ठीक है। जैसे दादर एंड नगर हवेली की नहीं पता होती। पुडुचेरी जिसको पहले पौंडीचेरी बोलते थे, ठीक है, तो ये बेटा आपकी जो पुडुचेरी है, इस फॉर्मली पौंडीचेरी, इसकी कैपिटल भी पुडुचेरी है। जे एंड के, ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर, इसकी दो कैपिटल्स हैं। समर में इसकी कैपिटल श्रीनगर होती है और विंटर में इसकी कैपिटल जो है that is Jammu. Then your Ladakh, the capital of Ladakh is Leh, ठीक है। तो ये बेटा आपकी यूनियन टेरिटरीज थी। एक बार हम मैप पे भी यूनियन टेरिटरीज को देख लेते हैं, ठीक है। ये देखो बेटा यहाँ पे ये आपका लद्दाख है, ये J and K, this is Chandigarh, this is Delhi, ये आपका दादर एंड नगर हवेली, दमन एंड दीव, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आते हैं बेटा, ये आपको हमने पहले ही कर लिया था, बे ऑफ बंगाल में आपका जो है वो अंडमान एंड निकोबार और अरेबियन सी में आपका लक्षद्वीप, ठीक है। इसके बाद बात आती है बेटा पुडुचेरी की। Puducherry is a very scattered scattered UT, ठीक है। यहाँ पे फ्रेंच लोगों का रूल हुआ करता था, फिर हमने फ्रेंच पीपल से हमने पुडुचेरी जो था वो लिया था। देखो पुडुचेरी के कितने पार्ट है, एक ये है जो मेन है, ठीक है, तमिलनाडु में, उसके नीचे ये भी एक छोटा सा एरिया है, इसको भी पुडुचेरी करते हैं, ठीक है। फिर ये देखो आपका आंध्र प्रदेश में यनम के नाम से ये भी पुडुचेरी है, और यहाँ पे केरल में Mahe, this is also the area of Puducherry. तो ये जितना भी मैंने आपको यहाँ पे राउंड किया, ये एक ही कैपिटल है but scattered in three states, Andhra Pradesh में, तमिलनाडु में और साथ में आपके केरल में, ठीक है। तो बेटा ये आपके UTs और स्टेट का था। UTs और स्टेट की कैपिटल्स और स्पेशली स्टेट्स का फॉर्म हुई थी, उनका स्टेटहुड डे कब होता है, ये बड़ा इजी मतलब बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत इजी सा टॉपिक है। आप इसको कैसे याद कर सकते हैं? आप इसको जो है ना बेटा तीन चार बार, दस बार, बार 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 रीड करो, री रीड करो, आपको कैपिटल्स तो बड़े इजीली याद हो जाएंगी। क्योंकि ऐसा नहीं सोचना कि कैपिटल में से क्वेश्चंस नहीं आते हैं, सम टाइम आते हैं। हाँ, जैसे हम कुछ क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करते हैं कि what is the capital of Maharashtra, सबको पता है मुंबई।
ठीक है, आपको तो ये बेटा स्टेट्स एंड कैपिटल स्टेप्स पे होनी चाहिए अगर आपने MNS का पेपर देना है। कैपिटल ऑफ उत्तराखंड देहरादून, ठीक है। Dispur is the capital of Assam, कितना इजी है। What is the which city is known as summer capital of summer capital जो है that is your sorry not Jammu but Srinagar, ठीक है। Winter capital is Jammu. Kavaratti is the capital of which union territory? Lakshadweep. Port Blair is the capital of which union territory? That is your Andaman and Nicobar Islands, ठीक है। फिर ईटानगर किसकी है बेटा आपकी? अरुणाचल प्रदेश की। Ranchi is the capital of Jharkhand, ठीक है। Dash is the capital of Orissa. Bhubaneswar is the capital of Orissa. And what is the capital of Himachal Pradesh? That is Shimla. तो इन दिस वे है बहुत छोटा सा, लेकिन कभी कभी बेटा ये जो ईस्टर्न स्टेट्स है हमारी सेवन सिस्टर स्टेट्स बोलते हैं, ये बहुत कंफ्यूज कर देती है। साउथ इंडियन की स्टेट्स में भी कैपिटल्स में बहुत कंफ्यूजन हो जाती है, उनके लैंग्वेजेस में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो जाती है, ठीक है। तो छोटा सा टॉपिक है, आप इसको बहुत जल्दी मेमोराइज भी कर सकते हैं, याद भी कर सकते हैं, और चाहो तो बहुत सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी बेटा इसमें से कर सकते हो। ओके, विद दिस जय हिंद। और आई होप कि आप लोग बेटा पढ़ोगे, अगर आपका ड्रीम है तो आप उसको फुलफिल करने के लिए पूरी मेहनत करोगे। बिकॉज एक चीज़ मेरी याद रखना कि there is no shortcut for the success in life, कोई शॉर्टकट नहीं होता बेटा, ठीक है। विद दिस जय हिंद एंड टेक केयर।